Study IQ IS, अब तयारी हुई, अफॉर्डिबल सबसे पहला रीजन है, गंगा के पानी में ऑक्सिजन का लेवल दूसरी नदियों के मुकाबले 25 प्रतिशत ज्यादा होना। High oxygen content, bacteria और microorganisms के लिए unfavorable conditions create करता है। मतलब, bacteria का वहां survive करना मुश्किल हो जाता है। ज्यादा oxygen होने की वजह से, bacteria और microorganism की growth रुख जाती है, जो पानी को सड़ने से बचाता है। दूसरा reason यह है कि गंगा जल पहाड़ी इलाकों से होते हुए आता है, जहांकि कई minerals इसमें mix हो जाते हैं। इन minerals में sulfur भी शामिल है, जो bacteria की growth को रोकने में मदद करता है। researchers बताते हैं कि गंगा जल में sulfur की अच्छी मात्रा होती है, जो एक natural antimicrobial agent का काम करता है। तीसरा और interesting fact यह है कि गंगा जल में bacteria phages present होते हैं। bacteria phages ऐसे viruses होते हैं जो specifically bacteria को destroy कर देते हैं, जो पानी को खराब कर सकते हैं। इस वजह से गंगा जल अपनी self cleaning property के लिए जाना जाता है। इन सभी reasons की वजह से गंगा जल को काफी लंबे time तक बिना किसी filtration या chemical के store किया जा सकता है। यह सिर्फ हमारी धार्मिक आस्था का प्रतीक नहीं, बलकि एक scientific wonder भी है, जो हमारे प्राचीन ज्यान और आधुनिक विज्यान को एक साथ जोड़ता है। अगर आपको यह video informative लगा, तो चैनल को subscribe जरूर करें और इसे share करना न भूलें। Study IQ IAS, अब तयारी हुई, affordable. यह, questionsili цел टापको यह, अबुड़ता है